नमस्ते भारत, मैं हूं Bhumika Mehta, अपने देश की बेटी और अपने भाई की बहन सुशांत सिंह राजपूत की बहन। एक बहुत ही बड़ी अपडेट आप सबके सामने देना चाहती हूँ। ये अपडेट देने में कहीं ना कहीं मुझे आश्चर्यचकित नहीं लग रहा है, क्योंकि ये होना ही था। क्योंकि हम जिस देश में रहते हैं उस देश में ना सेल्फिश लोग भरे हुए हैं, बहुत ज़्यादा सेल्फिश लोग। और इनमें सबसे बड़ी मात्रा, अगर सबसे ज़्यादा सेल्फिश लोगों की बात करें तो वो है हमारी गवर्नमेंट। इन्हीं गवर्नमेंट के खातिर हम वोट देते हैं, हम अपना कीमती वक्त देते हैं। मैं तो कहूँगी, मैं नहीं देती, बार बार कहती हूँ मैं नहीं देती, मैं इन बेफिजूली चीज़ों पे बिलीव ही नहीं करती हूँ, क्योंकि जो लोग हमारे लिए नहीं अपने लिए काम करते हैं उनका क्या साथ देना। वो लोग सिर्फ तभी दिखाई देते हैं जब वोट का टाइम होता है। जब वोट का टाइम होता है तब भीख मांगने आ जाते हैं, रास्ते रास्ते में, घर घर में, डोर टू डोर सर्विस करने आ जाते हैं। क्या मुसीबत है हमें बताइए, क्या मुसीबत है हमें बताइए। लेकिन जब उनका सारा काम ख़त्म हो जाता है, अपना मुंह छुपाकर भाग जाते हैं। मुंह इसलिए छुपाते हैं क्योंकि वो लोग अपने वादे पूरे नहीं करते। कुछ ऐसा ही हो रहा है हमारे इस देश में। अब जो अपडेट ये है, अगर आप सबको याद ही होगा, ऑब्वियसली, अगर क्या सबको याद ही होगा, Rhea Chakraborty जो दुबई जाना चाह रही थी, जब दुबई के लिए उसे परमिशन मिल गई, उसके बाद उसने एक और अर्जी डाली थी कोर्ट में कि मेरे नाम पर जो लुकआउट नोटिस है उसे कैंसिल कर दिया जाए, क्योंकि मैं तो बहुत सीधी सादी लड़की हूँ, मुझे फंसाया जा रहा है, मुझ पे गलत आरोप डाले जा रहे हैं, मैंने किसी का कत्ल नहीं किया, मैंने कोई प्लानिंग प्लॉटिंग नहीं की, हाँ मैंने थोड़ा सा ड्रग्स लिया था, ये वो <coughs> बहुत सारी चीज़ें बकी उसने। एंड उस वजह से <clears throat> CBI ने कहा कि नहीं, उसका लुकआउट नोटिस नहीं हटना चाहिए। बहुत सारी बातें उन लोगों ने सामने रखी जिससे हमें एक वापस से CBI के ऊपर विश्वास करने का एक मौका मिल रहा था। लास्ट मैंने उस उस वक्त मैंने वीडियोस में उनसे काफ़ी प्रार्थनाएं करी थी, हमारे जैसे जो यूट्यूबर्स हैं जो सुशांत और दिशा के केस पे अभी भी लड़ाई कर रहे हैं, अभी भी बोल रहे हैं, उन लोगों ने भी रिक्वेस्ट करी कि जो आप पे हम विश्वास कर रहे हैं, जो थोड़ा सा भी विश्वास अब वापस आ रहा है उसे मेंटेन रखिएगा। लेकिन आ, कुत्ते की पूंछ कभी सीधी नहीं हो सकती है। मुझे ये कहना पड़ रहा है क्योंकि ये CBI को मैं वही कह रही हूँ, मैं CBI को कह रही हूँ कि कुत्ते की पूंछ कभी सीधी नहीं हो सकती, उनमें से ही है वो लोग। क्योंकि जो इतने डींगे मार रहे थे उस वक्त कि नहीं ऐसे ऐसे आप कैसे कर सकते हो, लुकआउट नोटिस आप कैंसिल नहीं करवा सकते हो, वो आ, सुशांत सिंह राजपूत के केस में संदिग्ध है, आ, उसके ऊपर हम लोग ने कार्रवाई अभी तक क्लीन चिट नहीं दिया है, हमने कभी नहीं कहा है कि हमने उसे क्लीन चिट दिया है, वो दो महीने लगभग जेल काट कर आई है ड्रग्स के केस में।
एनसीबी के द्वारा भी बहुत कुछ बोला गया था कि हम सपोर्ट करेंगे, यह ना तेना। जबकि समीर वानखेड़े जी ने आ, सुप्रीम कोर्ट में जाने की कोशिश करी तो सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि भैया आपका जो आ, समय था ना, जो आप ड्यूटी करने आए थे मुंबई दिल्ली जहाँ से भी आप आए थे, वो जो आप ड्यूटी कर रहे थे वो ड्यूटी का समय आपका ख़त्म हो गया है, तो आप जहाँ से आए थे वहाँ पर आप चले जाइए, I R S, I R S से जहाँ से आप आए थे वहाँ से आप चले जाइए, इन सब मामलों में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप चले जाइए, ये हम लोग देख लेंगे। तो उसके जैसे जो वफादार इंसान है जिनने, जिन्होंने आगे बढ़ाया कदम कि Rhea Chakraborty जैसे लोगों को लुकआउट नोटिस क्या उनको वापस से you know lockup में ही डाला जाए, उनके ऊपर वापस से आ, सारी छानबीन की जाए, उनके ऊपर इंटरोगेशन होनी चाहिए, बट ऐसा कुछ हो नहीं पाया। सो, समीर वानखेड़े जी को मना कर दिया गया। उसके बाद ये जाता है high court, Delhi Mumbai high court में ये पूरा मामला जाता है और मुंबई हाई कोर्ट ने लगभग चार दिन पहले जो एक न्याय, उनके हिसाब से जो न्याय है, आ, कहा जाए तो न्याय बुक्स में जो है उस हिसाब से उन लोगों ने सही करा, लेकिन इस पूरी मामले का जड़ है CBI. CBI चार साल हो गए, चार साल ऑलमोस्ट चार साल से हम लोग लड़ाई कर रहे हैं सुशांत सिंह राजपूत की इस मौत के ऊपर, उसे जस्टिस दिलाने की कोशिश कर रहे हैं, दिशा सलियान को जस्टिस दिलाने की कोशिश कर रहे हैं। CBI ने क्या किया, क्या उखाड़ लिया? कुछ भी नहीं। वो हाथ पर हाथ धरे बैठी है, थोड़ा बहुत बोली क्योंकि उनके ऊपर इतना प्रेशर हो गया था कि उसे बोलना ज़रूरी था, इसलिए उन लोगों ने दो लाइनर डाल दी। लेकिन आज जब सवाल आता है न्याय करने का, तो उस हिसाब से अगर जजमेंट देखा जाए तो जजमेंट ये है कि Rhea Chakraborty के नाम पर जो लुकआउट नोटिस था, जिसकी वजह से वो देश छोड़कर नहीं जा सकती विदाउट परमिशन, उसे कहीं भी जाना अलाउड नहीं था देश छोड़कर until unless she gets a permission for this and this duration. उसके ऊपर, शोविक के ऊपर, उसके बाप के ऊपर, उसकी माँ के ऊपर तो लगा नहीं, इन तीनों के ऊपर से लुकआउट नोटिस हटा दिया गया। मुंबई हाई कोर्ट ने यह डिसीजन लिया। सबसे पहली गलती मैं अगर बोलूं तो सबसे बड़ी गलती ये है कि मुंबई हाई कोर्ट ये जो लुकआउट नोटिस आपने हटाया है ना इन लोगों के ऊपर से, पहली बात तो ये अगर न्याय की तरफ से देखो चलो ठीक है ओके, बट ये आपको हक नहीं बनता था। You were not being given this right, आपको ये नहीं करना चाहिए था, because उसका एक रीज़न और एक है। उसका रीज़न ये है कि लुकआउट नोटिस जो CBI ने डाला था वो आपके जुरिस्डिक्शन में नहीं आता। तो जब आपके जुरिस्डिक्शन में नहीं आता तो आपने इस चीज़ के ऊपर कैसे फैसला सुनाया?
किस तरह से फैसला सुना, सुनाया आपने इस इस मामले में कि Rhea Chakraborty, शोविक चक्रवर्ती और उसके बाप का लुकआउट नोटिस हटा दिया जाए। तो तो आप एक काम करिए ना, जो 306 लगाया हुआ है, जो 306 सुशांत की फैमिली ने लगाया हुआ है, जो के के सिंह ने लगाया है Rhea Chakraborty के ऊपर, वो भी खारिज कर दीजिए। जो ड्रग का मामला था जिस पे अभी तक क्लीन चिट नहीं मिली है, उसे भी खारिज कर दीजिए। क्या फर्क पड़ता है आपको? क्या फर्क पड़ता है? इतने सारे सबूत। अरे यार, जुरिस्डिक्शन तो बाद में आता है, न्याय की बुक्स बाद में आती है। अबे कमीनो, आप लोग को दिखाई नहीं देता है, सुनाई नहीं देता है, समझ में नहीं आता है। एनिमल का रणबीर कपूर बन गया है क्या तुम लोग? I can't smell, I can't touch, I can't feel, bloody hell. आप लोग को इतना सारा सबूत मिला है, इतना सारा सबूत मिला है Rhea Chakraborty के खिलाफ, और आप उस इंसान को जिसके ऊपर 306 लगा हुआ है उसको आप लोग कह रहे हो हाई कोर्ट कि जाओ, जहां जाना है जाओ, भाग लो, अभी वोटिंग का कार्यक्रम खत्म होने वाला है, इससे पहले कि कोई आकर तुम्हें गिरफ्तार करे, तुम गिरफ्तारी से बचने के लिए भाग लो। तुम्हारा लुकआउट नोटिस, तुम्हारे बाप माँ भाई सबको लेकर भाग जाओ, एक नई जिंदगी चालू करो, वहां पे ड्रूल्स करो, वहां पे फूल्स करो, जो करना है करो। साला कुत्ता लोग, मेरे को बहुत गाली देने का मन कर रहा है। I am sorry, I can't control myself. मैं यहीं पे गाली दे सकती हूँ, मुझे गालियाँ बहुत लिमिटेड आती है, बहुत लिमिटेड आती है। जो लोग मुझे जानते हैं ना उन लोगों को पता है मुझे बहुत गालियाँ लिमिटेड आती है। सीख रही हूँ मैं, मेरा एक गुरुदेव है, सीख रही हूँ मैं उससे। मोमिता, you know, मुझे सही में मतलब इतना गुस्सा आ रहा है कि मैं सारी जो गालियाँ सीख रही हूँ ना, मैं बोल दूँ इधर, मैं बोल दूँ। आप लोग को दिखाई नहीं देता है कि इस, इस, इस कलंकिनी, इस, इस डायन ने क्या क्या किया है। मेरे भाई सुशांत सिंह राजपूत की करोड़ों की जायदाद खाकर बैठी, और जब तक वो जिंदा था उसे स्लो पॉइजन के हिसाब से ड्रग्स देती रही, देती रही, देती रही, और वो मरा पड़ रहा है और उसके पैसों पर अय्याशी करती रही। वो, वो ताई, ताई बन करके वीडियो आप लोग को याद नहीं? वो वीडियोस आप लोगों ने देखी नहीं? कैसा जजमेंट है ये? आप लोग ओथ लेते हो ना, एक वादा करते हो ना पूरे देश के साथ कि हम ईमानदार रहेंगे, हम फलाना ढिकना रहेंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, देश को आ, कभी गलत रास्ते पे नहीं जाएंगे। अरे गलत रास्ते पे तो तुम लोग खुद हो, CBI तो और एक गधी कमीनी जो भी है ना, सारी की सारी दुनिया की गालियां उनको दूं मैं, आती नहीं है बस। सालो, तुम लोगों को कुछ नहीं आता, तुम लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपनी जेबें गर्म करनी आती है। ऐसी ईमानदारी दिखाते हो, सालो मरोगे, कुत्तों की मौत मरोगे, मरोगे तुम लोग, पानी भी कोई पूछने नहीं आएगा, इतनी गंदी मौत मरोगे। Rhea Chakraborty जैसी एक एक डायन को आप लोगों ने ऑलमोस्ट छोड़ दिया, जाओ भाग लो। वाह क्या बात है। नरेंद्र मोदी जी सपोर्ट करने वाले हजारों लाखों करोड़ों होंगे, लेकिन आप खुद को कैसे सपोर्ट कर रहे हो? रात को नींद कहाँ से आएगी? आप सुबह पाँच बजे उठ जाते हो ना, कहाँ से नींद आएगी? आपको भी तो गिल्ट हो रहा होगा ना कि आप किसी को you know justice नहीं दिला पा रहे हो। क्या मतलब आपका? इतनी बड़ी हस्ती, अरे पॉलिटिशियंस को कुछ हुआ होता ना तो अभी ये CBI ऐसे केस कर लेती खत्म। सुशांत का है ना, सुशांत के मर्डर के पीछे बहुत सारे पॉलिटिशियंस है ना, बहुत सारी बॉलीवुड की ताकत है ना, इतनी बड़ी ताकत है कि आप लोग हार गए। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को कि आप हार मान गए। बहुत ही खराब, बहुत ही गंदा। जस्ट एक आ, हम लोग को सहलाने के लिए CBI ने कोर्ट में कहा कि नहीं नहीं ऐसा आप नहीं कर सकते, Rhea Chakraborty का लुकआउट नोटिस आप नहीं निकाल सकते हो, हम लोग को चार पाँच दिन दीजिए, हम चार पाँच दिन में और सारे सबूत इकट्ठा करेंगे। अरे चार साल में कुछ नहीं कर पाए हो तुम लोग कुछ, तो तुम लोग क्या चार पाँच दिन में उखाड़ लोगे? उनका कहने का मतलब ये है कि चार पाँच दिन के बाद और एक सुनवाई रखेंगे, वो लोग इस केस को चैलेंज करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट में। अब ये कितनी बात सच्ची पड़ रही है, I really have no idea. अभी तक में वो अपडेट्स क्यों नहीं आई, अभी तक वो चीज़ की बात क्यों नहीं हो रही? सुप्रीम कोर्ट में वो केस गया अगर है तो क्या हो रहा है, वो क्यों नहीं आ रही है बात? क्योंकि गया ही नहीं होगा, और अगर गया भी होगा तो क्या उखाड़ लेंगे, यही आएगा ना, नहीं हो पाया। आप लोगों को कैसा लग रहा है ये सब सुनकर, ज़रूर से कमेंट में बताइएगा। आप लोगों का क्या करने का मन कर रहा है? मार दिया जाए इन लोगों को? ये जनता के इमोशंस के साथ खेला जा रहा है। ये जो छः मार्च की देर हम लोग वेट कर रहे हैं, उम्मीद ज़्यादा नहीं है मुझे, मुझे ज़्यादा उम्मीद नहीं है। वापस से नई डेट मिल सकती है, और अगर सुनवाई हो भी गई एक लाइनर, कुछ ज़्यादा फ़र्क उसमें नहीं पड़ने वाला। लेकिन कहीं ना कहीं मुझे जनता की अदालत पे भरोसा है, जो जो हमारी जो अदालत बनी है, जो हमेशा नीलेश ओझा जी बात करते हैं, उस पर मुझे भरोसा है। तो उस वजह से मैं अभी भी उम्मीद हार नहीं रही हूँ। उम्मीद को एकदम भी जाने मत दीजिएगा। हमारे भाई और दिशा दोनों को ही जस्टिस मिलेगा, हम अंत तक फाइट करेंगे। लेकिन मुझे ये जानना है कि आप लोगों को कैसा लग रहा है ये बात सुन करके कि Rhea Chakraborty का लुकआउट नोटिस हटा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में क्या होने वाला है क्या नहीं, वो अपडेट आने से मैं आप सबके पास ज़रूर दूंगी, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको कैसा लग रहा है इस न्यूज़ को सुनने के बाद, let me know in comments. And हो सके तो इस वीडियो को शेयर करिए ताकि हमें पता चले, हम CBI के ऊपर प्रेशर बना सके, CBI को और धक्का मार सके कि या तो कह दो कि आपसे कुछ नहीं होगा, close the case, forget it from your thing, वैसे भी क्लोज ही है, बट हम लोग क्लोज नहीं करेंगे। CBI गई तेल लेने। Just say what you are feeling in the comment, let me know, it's very important, very important. और हो सके तो सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट ज़रूर करिए ताकि मैं और भी वीडियोस इन सब चीज़ों पे बनाऊं। एंड देखिए, आप लोग अगर साथ रहते हो ना तो एक जज्बा रहता है, एक कॉन्फिडेंस रहता है और भी बहुत सारा कुछ करने के लिए, तो वो उसके लिए आप सबका साथ चाहिए। तो kindly be with me, support me the way you always do. And अगर कोई नई नया बंदा या बंदी मेरी वीडियो देख रहा है तो it's a request, subscribe and share this video, comment also, बाकी आपकी मर्जी। जय हिंद, बहुत शुक्रिया।